वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करें, क्योंकि ना आज का वीडियो में मैं आप लोग के लिए लेकर आया हूँ एक प्रोफेशनल HD wallpaper application का AIA file, जिसका मदद से आप बहुत सारे अर्निंग कर सकते हो play store में अपलोड करके। इस HD wallpaper application में आपको बहुत सारे वॉलपेपर देखने में मिल जाता है और इसमें हैंगिंग प्रॉब्लम और कुछ एरर वगैरह शो नहीं करने वाला है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को skip मत करना, क्योंकि ना ये जो AIA file का downloading link मैं स्क्रीन पर दिया हूँ, बिल्कुल छोटा सा लिंक है, अगर आप skip कर देंगे तो वो वाला लिंक को मिस कर जाएंगे। हेलो फ्रेंड्स, मैं संतोष और स्वागत है आपको online tech support YouTube channel में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह मैं फिर से रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकन को दबाकर ऑल के ऊपर क्लिक करें। पहले तो आप लोग एप्लीकेशन को देख लीजिए, उसके बाद प्रोजेक्ट में क्या कैसे डिजाइन किया गया है थोड़ी देर में बता दूंगा। जब एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको दो कैटेगरी यहाँ पे देखने में मिल जाएगा। जैसे मैं कोई एक कैटेगरी के ऊपर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे फर्स्ट कैटेगरी में आठ फ़ोटो यहाँ पे मैं डाल रखा हूँ। आप आपका मर्जी से ज़्यादा फ़ोटो भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो और जितने भी फ़ोटो यहाँ पे ऐड करोगे यहाँ पे लोडिंग होकर आएगा, कुछ भी हैंगिंग प्रॉब्लम वाला नहीं होने वाला है। बहुत सारे एप्लीकेशन ऐसे होता है, उसमें क्या होता है कि फ़ोटो लोडिंग होने के लिए ज़्यादा टाइम लग जाता है, लेकिन इसमें चार फ़ोटो पहले लोडिंग होगा, उसके बाद फिर से चार फ़ोटो लोडिंग होगा, ऐसे ही करके ये लोडिंग होकर शो कराएगा। यहाँ पे मान लीजिए मैं कोई एक इमेज के ऊपर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे थोड़ा टाइम लगेगा लोडिंग होने के लिए, उसके बाद यहाँ पे इमेज ओपन हो जाएगा। जैसे ही आप इमेज ओपन हो जाएगा आप यहाँ से download कर सकते हो। जैसे मैं download बटन के ऊपर क्लिक किया, यहाँ पे मेरा फ़ोटो download हो गया है और यहाँ पे इंटरस्टेशियल लाइट भी शो कर रहा है download होने के बाद। उसके बाद ये वाला फ़ोटो को आप वॉलपेपर में भी सेट कर सकते हो। जैसे कि मैं सेट वॉलपेपर के ऊपर क्लिक किया तो मेरा यहाँ पे वॉलपेपर सेट हो गया है। मैं अभी होम स्क्रीन दबाकर दिखा देता हूँ। देखिए ये फ़ोटो सही तरीक़ा से सेट हो गया है। और यहाँ पे जो थर्ड में शेयरिंग बटन है, जैसे मैं शेयरिंग बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मैं व्हाट्सएप के थ्रू में अभी इसको शेयर करके आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पे मैं शेयर कर देता हूँ। देखिए ये फ़ोटो सेम टू सेम वही वाला फ़ोटो यहाँ पे शेयर हो गया है। और एक फीचर भी इस एप्लीकेशन में अवेलेबल है, जैसे कि फ़ोटो का लिस्ट जब ओपन हो जाएगा तो आप यहाँ से download भी कर सकते हो। जैसे मैं download बटन के ऊपर क्लिक किया तो यहाँ पे बटन सीट ओपन हो गया है और यहाँ पे download का प्रोसीजर शुरू हो गया है। इमेज का नेम और इमेज का साइज़ यहाँ पे शो कर रहा है। बिल्कुल ये प्रोफेशनल तरीका से यहाँ पे डिज़ाइन किया गया है। आप AIA file को download करके देख लीजिएगा। अभी चलिए लैपटॉप स्क्रीन पर, उसमें आपको दिखाता हूँ ये वाला प्रोजेक्ट को कैसे मैं डिज़ाइन किया हूँ। तो ये वाला प्रोजेक्ट को मैं कोडुलर में बनाया हूँ और इस प्रोजेक्ट में मैं तीन स्क्रीन ऐड किया हूँ। सबसे बड़ी बात यह है कि ये वाला प्रोजेक्ट में मैं एक पेड extension यूज किया हूँ जिसका नाम Recycle photo viewer extension. ये वाला extension को मैं दीप होस्ट भाई से ख़रीदा था। ये वाला पेड extension को मैं free में प्रोवाइड कर रहा हूँ, इसीलिए हंड्रेड सब्सक्राइब और हंड्रेड लाइक आना चाहिए ये वाला वीडियो में।
और ये वाला जो extension को भी मैं कोडुलर में इम्प्लीमेंट करके दिया हूँ, आपको कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, बिल्कुल सही से मैं यहाँ पे इम्प्लीमेंट करके दिया हूँ। सोचे यार कितना मेहनत क्या होगा ये वाला प्रोजेक्ट के साथ। अगर मैं ये वाला extension को नहीं दिया होता तो आपको ख़रीदना पड़ता, मैं free में दे रहा हूँ। इसीलिए यार जितने भी ये वाला aia file को download कर रहे हो उससे पहले चैनल को यार सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो। अगर मेरे को मोटिवेशन मिलेगा तो मैं आप लोग के लिए और भी ऐसे ही free aia file लेकर आऊँगा, आप आराम से download करके play store में पब्लिश कर सकते हो। ओके फ्रेंड्स, इस प्रोजेक्ट को मैं एयर टेबल के साथ कनेक्ट किया हूँ और एयर टेबल में जो लिंक सारे दिया हूँ, फायरबेस स्टोरेज का लिंक मैं इसमें डाल रखा हूँ। और आप सभी को तो पता होगा फायरबेस स्टोरेज में बहुत सारे स्पेस आपको मिल जाता है फ़ोटो सारे अपलोड करने के लिए। अगर आप चाहते हो कि cloudinary के साथ इसको अपलोड करने के लिए आप ज़रूर कर सकते हैं। cloudinary के साथ कनेक्ट करने से आपका एप्लीकेशन थोड़ा और ज़्यादा स्पीड होता है। लेकिन एक माइनस पॉइंट ये है कि cloudinary का एक लिमिटेशन होता है इमेज वगैरह शो करवाने के लिए। बाय the way, ये वाला प्रोजेक्ट का फर्स्ट स्क्रीन में मैं एक कैटेगरी बनाया हूँ जो कैटेगरी वन कॉल करता है। और फर्स्ट कैटेगरी से download होने के लिए यहाँ पे downloading कंपोनेंट वगैरह इसमें मैं ऐड कर रखा हूँ और कोडिंग वगैरह भी कर दिया हूँ। आपको इसमें बस पैकेज नेम, ऐप नेम और की स्टोर को अपलोड करना होगा। अगर आपके पास की स्टोर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, आप जब एप्लीकेशन को एक्सपोर्ट करेंगे तो एक डिफ़ॉल्ट की स्टोर बनकर आपका एप्लीकेशन के साथ download हो जाएगा। तो आप आराम से ये वाला एप्लीकेशन को मॉडिफाई करने के बाद Google प्ले कंसोल में पब्लिश कर सकते हो। अगर आपके पास प्ले कंसोल नहीं है तो आप एप्लीकेशन को कोडुलर में मोनेटाइजेशन करके दूसरे ऐप स्टोर में डाल सकते हो। कोडुलर में कैसे एडमोब ऐड का अप्रूवल के लिए रिक्वेस्ट करेंगे उसके ऊपर मैं वीडियो बना रखा हूँ। आप ऊपर आई बटन के ऊपर क्लिक करके देख सकते हो, नहीं तो आप डिस्क्रिप्शन में वो वाला लिंक आपको मिल जाएगा। मैं इस प्रोजेक्ट में हर स्क्रीन में एक बैनर ऐड लगा रखा हूँ और एक इंटरस्टिशियल लगा रखा हूँ। मतलब इसमें तीन स्क्रीन है, तीन बैनर ऐड और तीन इंटरस्टिशियल ऐड लगा रखा हूँ। और ये जो सारे ऐड का टेक्स्ट मोड को मैं इनेबल कर रखा हूँ क्योंकि ना ये मोनेटाइजेशन नहीं है। अब ये वाला ए फाइल को इंपोर्ट करने के बाद एडमोब ऐड के लिए अप्रूवल करिए। जैसे ही आपको अप्रूवल मिल जाएगा उसके बाद टेक्स्ट मोड को यहाँ से हटा दीजिए और ऐड कोड इसमें डालकर ऐड शो करवा सकते हो। और जो सेकंड थिंग है, ये इसमें जो एयर टेबल में जोड़ रखा हूँ, आप एयर टेबल को भी देख लीजिए। इसका टेबल नेम, कॉलम नेम सारे देख लीजिए, बिल्कुल सेम टू सेम होना चाहिए, नहीं तो एरर शो करेगा, आपका एप्लीकेशन लोडिंग होता रहेगा। और एक बात, एयर टेबल का एपीआई की और बेस आईडी को भी आपको चेंज करना होगा। आपको ये कहाँ मिलेगा, एयर टेबल का यहाँ पे हेल्प ऑप्शन जो है इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे एपीआई डॉक्यूमेंटेशन के ऊपर क्लिक कर लीजिए। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने के पेज ओपन हो जाएगा। इस पेज को थोड़ा सा स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आपको बेस आईडी मिल जाएगा। इसको सिंपली यहाँ से कॉपी कर लीजिए और कोडुलर में इसको पेस्ट कर लीजिए।
नेक्स्ट राइट साइड में यहाँ पे आपको शो जो यहाँ पे लिखा गया है, इसके साइड में इसको टिक लगाकर इसको भी थोड़ा स्क्रॉल कर लीजिए, आपको यहाँ पे एपीआई की मिल जाएगा। सेम टू सेम इसको कॉपी करके कोडुलर में इसको पेस्ट कर लीजिए। ध्यान में रखना होगा स्क्रीन वन और स्क्रीन टू दोनों जगह पे एयर टेबल लगा रखा हूँ, दोनों जगह पे आपको इसको चेंज करना होगा। स्क्रीन टू में मैं सेकेंड कैटेगरी के लिए कोडिंग किया हूँ। जैसे ही आप कैटेगरी टू के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सेकेंड स्क्रीन ओपन हो जाएगा और उसमें जितने भी फ़ोटो वगैरह है सारे शो करेगा। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप पहले आपका कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लीजिए और जो मैं यूआरएल दूंगा स्क्रीन पर वो वाला एचटीटीपी से लेकर लास्ट तक देख लीजिए। बिल्कुल छोटा सा लिंक रहेगा, आप आराम से उसको देखकर टाइप कर सकते हो। अब ब्राउज़र में टाइप करने के बाद उसको सर्च कर लीजिए। जैसे आप सर्च करेंगे तो Online Tech Support का ऑफिशियल वेबसाइट खुल जाएगा और इस पेज को ओपन होने के बाद आप थोड़ा सा स्क्रॉल कर लीजिए, आपको सारे इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा, आप ज़रूर पढ़ लीजिए। और इस पेज का लास्ट में मैं प्रोजेक्ट का लिंक दे रखा हूँ, उसमें aia file और AIS file दोनों का लिंक मैं दे रखा हूँ। आप पहले aia file को download करके कोडुलर में इंपोर्ट करिए। अगर कुछ एरर वगैरह आ रहा है तो आप AIS file को download करके इंपोर्ट AIS file के ऊपर क्लिक करके इसको इंपोर्ट कर लीजिए। अगर इसके अलावा कोई भी डाउट वगैरह हो रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं आपको ज़रूर सपोर्ट करूँगा। अभी आप स्क्रीन से ये वाला वेबसाइट को देख लीजिए और आपका ब्राउज़र में सही सही से टाइप करिए। टाइप करने के बाद सर्च करिए, आपको वो वाला पेज ओपन हो जाएगा। टाइप करने के बाद सर्च करिए, आपके सामने वो वाला पेज ओपन हो जाएगा। उससे पहले एक रिक्वेस्ट है यार, चैनल को यार सब्सक्राइब जरूर करो, क्योंकि ना बहुत मेहनत किया हूँ इस aia file के साथ, और वीडियो को लाइक भी करके जाना। और मैं एक अभी अर्निंग एप्लीकेशन के ऊपर काम कर रहा हूँ, अगर मेरे को मोटिवेशन मिलेगा तो इस aia file के ऊपर तो मैं अर्निंग एप्लीकेशन का aia file को free में प्रोवाइड करूँगा। और जिन लोग को अर्निंग एप्लीकेशन चाहिए वो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर लीजिए, मैं आपके लिए जल्दी से जल्दी लेकर आऊँगा। लेकिन फ्रेंड्स ये वाला aia file के साथ हंड्रेड सब्सक्राइब और हंड्रेड लाइक बिल्कुल आना चाहिए। ओके फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हो कि इस एआई प्रोजेक्ट को और मॉडिफाई करने के लिए तो आप ज़रूर कर सकते हो। और इसमें इमेज वगैरह मैं सारे कुछ चेंज करके दिया हूँ। अगर आपको ये वाला इमेज चेंज करने के लिए चाहते हो तो आप दूसरे इमेज को इसमें लगा सकते हो। और ध्यान में रखना, बिल्कुल कॉपीराइट free इमेज आपको download करके इसमें लगाना होगा। Application development का हर प्रॉब्लम सॉल्यूशन का वीडियो और वेबसाइट रिलेटेड, यूट्यूब रिलेटेड का वीडियो हमारे चैनल में मिल जाएगा। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऊपर क्लिक करके ऑल के ऊपर क्लिक करें। उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा किस तरह ये वाला प्रोजेक्ट को मॉडिफाई कर सकते हैं। हमेशा की तरह वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। फिर मिलते हैं किसी नया वीडियो के साथ। So finally thanks for watching.